प्यारे साथियों, महेश गुरुजी की क्लास में आपका welcome है। देखिए, वैसे तो मैं English grammar प्रीफर करता हूं, यानी मुझे English grammar को पढ़ाना ज़्यादा अच्छा लगता है। जैसे सेंटेंस कैसे बनते हैं, सेंटेंस के अंदर जाना, सेंटेंस को आपके सामने खोल देना, सेंटेंस के अंदर क्लॉजेज फ्रेजेज क्या होते हैं, Translation कैसे होती है, वगैरह वगैरह। लेकिन एक व्यूवर ने कमाल कर दिया, पिछले दस दिन से मेरे हर वीडियो पे एक ही कमेंट कर रहा है, सर Word Formation पढ़ाओ, Word Formation पढ़ाओ। तो लो भैया, ये रहा Word Formation. अब देखिए, आज का वीडियो बहुत मजेदार है, बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि आज हम वर्ड्स पे काम करेंगे, सेंटेंस पे काम नहीं करेंगे। यानी शब्दों की दुनिया में जाएंगे कि आखिर English में शब्द बनते कैसे कैसे हैं। हाँ, सबसे खास बात, वीडियो टू पार्ट में होगा, यानी टू स्टेप में होगा। फर्स्ट स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि Word Formation होता क्या है, और नेक्स्ट स्टेप में आपको बताऊंगा कि Word Formation कैसे करते हैं, मतलब उसकी विधियां क्या है। यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो होंगी जो आपको बता देंगी Word Formation क्या है, एक्ट जो एक वर्ड है इससे कितने सारे वर्ड बन सकते हैं, लेकिन वो बनते कैसे हैं, किन किन विधियों से बनते हैं, वो भी आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। तो सबसे पहली बात करते हैं कि Word Formation क्या है। तो देखिए, जो Word Formation है वो पूरा पूरा vocabulary यानी शब्द पर आधारित टॉपिक है। अब देखिए, आपको ये तो पता होगा कि हमारी अंग्रेजी में बहुत सारे वर्ड हैं, स्पेलिंग्स है, मीनिंग है, और जो भी वर्ड है, जितने भी वर्ड है ना, वो इन आठ कैटेगरी में से किसी न किसी में आता है। यानी जो वर्ड आपके सामने है वो एक Noun हो सकता है, verb हो सकता है, adjective हो सकता है, adverb हो सकता है, प्रोनाउन, प्रीपोजिशन, कंजक्शन, इंटरजेक्शन, इन आठ में से कोई ना कोई जरूर होगा। अब जो Word Formation है ना, यानी एक ही शब्द से और शब्द बनाना, वो इन आठ में से चार पर लागू नहीं होता। यानी जो हमारे प्रोनाउन है ना, I, my, me, he, him, ये फिक्स हैं, ये हैं जितने ही हैं, इनसे नए वर्ड नहीं बनते हैं। जो हमारा प्रीपोजिशन है on, upon, in, into, above, ये भी फिक्स है, मतलब ये सौ, दो सौ, चार सौ जितने भी है ना उतने ही है, इनसे और वर्ड नहीं बनते हैं। इसी तरह से कंजक्शन, एंड, बट, और, नॉर, जो कंजक्शन है जो वर्ड्स को और सेंटेंस को जोड़ते हैं वो भी फिक्स है। और इंटरजेक्शन जिनमें हम विस्मय करते हैं, है ना, खुशी आश्चर्य प्रकट करते हैं, ओ अलास, वो वाले वर्ड, ये भी फिक्स है। तो जो हमारा Word Formation है ना, शब्द निर्माण, वो इन चार से संबंध रखता है। कहने का मतलब है कि आप जो नया शब्द निर्माण करोगे ना, वो या तो Noun होगा, या verb होगा, या adjective होगा, या adverb होगा, यानी ये आपस में घूमते रहते हैं। चलो एग्जांपल से इधर समझो। देखिए, एक्ट अभी तक जब तक आपने Word Formation नहीं पढ़ा, अभी तक आपके लिए एक मीनिंग है, आप डिक्शनरी में जाओगे इसका अर्थ देखोगे, लेकिन Word Formation आपको सिखाता है, इसके बारे में नॉलेज देता है कि जो एक्ट है ना वो एक Noun भी है और verb भी है। Noun मतलब संज्ञा। एग्जाम्पल देखो, what a good act, कितना सुंदर अभिनय है। एक्ट मतलब अभिनय है, कोई नाटक है, ठीक है, पूरी एक्टिविटी के लिए आ रहा है तो Noun हो गया। और verb के रूप में कैसा आएगा ये, जैसे I act, कोई एक्टर बोले I act in films, मैं फिल्म में एक्ट करता हूं मतलब अभिनय करता हूं। तो एक्ट करते क्या हुआ, अभिनय करना या काम करना, ठीक है, एक वर्ब हो गया, मतलब कोई काम करना, अभिनय करना, नाटक करना। और नाउन के रूप में क्या है, पूरे नाटक को दिखाए, एक्टिविटी को दिखाए, स्वांग, नाटक, अभिनय, कोई भी काम, एक नाउन हो गया। तो ध्यान रखना जो एक्ट है ना वो दो है, मतलब grammar की भाषा में एक नाउन के रूप में भी एक्ट कर सकता है और वर्ब के रूप में भी एक्ट कर सकता है। अब मैं जब ऐसी लैंग्वेज बोल रहा हूं ना तो आप Word Formation में जा रहे हो, शब्दों को जान रहे हो, शब्द, शब्दों का जादू, शब्द क्या क्या कर सकते हैं। अच्छा, अब सबसे बड़ी बात जिसके लिए वीडियो बनाया गया कि ये काम कैसे करता है, होता क्या है। तो देखिए एक्ट का आपने मोटा मोटा अर्थ जान लिया, नाउन भी है वर्ब भी है, लेकिन अभी मैं आपको आठ नौ वर्ड, नए वर्ड इस एक्ट से बना के दिखाऊंगा। मैं क्या दिखाऊंगा, ऐसा, हाँ ऐसा मत समझना कि इस वीडियो के बाद आप भी फटाफट से नए नए शब्द बना लोगे, नहीं भैया, शब्द तो जिनको बनाने ना बना लिए, आपको तो पता लगेगा कि ऐसे शब्द नए नए बन जाते एक ही शब्द से। देखिए हमारी पूरी अंग्रेजी में जो रूट मतलब टोटल वर्ड है एक लाख इकहत्तर हजार। अब जो ये एक लाख इकहत्तर हजार है ना, ये सब सारे के सारे हैं, ठीक है, लेकिन जो रूट वर्ड है, जो मेन वर्ड है ना, वो एक लाख इकहत्तर हजार नहीं है, वो कुछ हजारों में ही है। जो लाखों में संख्या पहुंची ना, वो Word Formation से पहुंची। चलो मैं मुद्दे पे आ जाऊं, देखो कैसे होता है। एक्ट मतलब अभिनय करना या नाटक करना, ठीक है। तो देखो आपने एक वर्ड जरूर देखा होगा, एक्टिव। यार तुम बड़े एक्टिव हो, एक्टिव मतलब क्या है, फुर्तीले हो, मतलब कार्यशील हो, मतलब एक्टिव हो, जोश से भरे हुए हो। तो जो एक्टिव, अब देखो एक्ट तो एक, चलो फिलहाल इसको वर्ब मान लो, एक्ट मतलब अभिनय करना, काम करना। लेकिन जो एक्टिव जो वर्ड है ना, चलो इसको नहीं, एक्टिव जो वर्ड है ना, अब ये क्या है, मतलब क्या वर्ब है कि नाउन है कि adverb है कि adjective है। मतलब यार तुम बड़े एक्टिव हो, जब मैं कह रहा हूं एक्टिव हो तो मतलब क्या बता रहा हूं, उसकी विशेषता बता रहा हूं। तो जो एक्टिव वर्ड है ना वो क्या है, एक adjective है, ठीक है। ये वर्ब था और इसमें आईवीई लगा के क्या बन गया, adjective बन गया। अब ये किसी की विशेषता बताएगा, यू आर वेरी एक्टिव, तुम बहुत एक्टिव हो, तो वहां पर क्या हुआ, adjective हुआ। जैसे मैंने यहां पे कहा actively, he works very actively, वह बहुत एक्टिवली मतलब फुर्ती से जोश के साथ काम करता है। तो ध्यान रखना ऐसे वर्ड। अब इस एक्टिवली ने क्या किया, उसका काम करने का तरीका बताया कि वो बहुत एक्टिवली से काम, यहां पर तो एक्टिव है लेकिन काम कैसे करता है, एक्टिवली। तो ध्यान रखना जो वर्ड वर्ब के बारे में बताया वो क्या कहते हैं, adverb. अब ये adverb है, ठीक है, एक्टिव adjective है, एक्टिवली क्या है, adverb है। अच्छा और बढ़ते हैं आगे, एक्टर अभिनेता, एक्टर होता है ना अभिनेता, तो एक्ट मतलब अभिनय करना, उससे एक वर्ड बना एक्टर, अभिनेता, अभिनय करने वाला। अब एक्टर क्या है, एक Noun है, ठीक है, कॉमन Noun है एक्टर। अच्छा, मैंने एक वर्ड बोला यहां पे एक्शन, मतलब कोई काम, ठीक है। तो एक्शन क्या है, पूरी एक्टिविटी आ गया, तो फिर क्या हो गया, ये ये एक Noun हो गया। What an action, क्या एक्शन है। तो एक्शन मतलब कोई verb नहीं है, पूरी एक्टिविटी है, तो फिर Noun है। जैसे हम कह सकते हैं एक्शनेबल, ये एक्शनेबल है, मतलब इसमें हम एक्शन ले सकते हैं जिस पे कानूनी कार्रवाई की जा सके। तो कहने का मतलब है कोई एक्ट है, मतलब कोई भी कोई भी काम है वो एक्शन के लायक है, तो फिर ये वर्ड क्या हुआ, इसको हमने लिख दिया adjective, क्योंकि विशेषता बता रहा है उस काम की, वो एक्शनेबल है। जैसे मतलब कोई भी केस है, कोई मुकदमा है, एक्शनेबल है, तो उस पर कानूनी कार्रवाई की जानी चाहिए, मतलब ऐसा है, उसकी विशेषता है। जैसे हम कह सकते हैं एक वर्ड है एक्टिविटी, गतिविधि। अब ये क्या है, एक Noun है, verb तो हो ही नहीं सकता, मतलब पूरी एक्टिविटी वाला ना, कोई गतिविधि है, कोई भी गतिविधि है, कोई भी मतलब एक्शन के जैसा ही है। एक्शन क्या है, एक Noun है, एक्टिविटी भी क्या है, एक Noun है। मतलब तुम्हारी एक्टिविटी अच्छी नहीं है, तुम्हारा एक्शन अच्छा नहीं है, तो Noun के संदर्भ में आया। जैसे कि एक वर्ड है, चलो इसको इधर लिख देता हूं क्योंकि एक दो वर्ड और भी हैं। आपने देखा होगा एक्टिवेट, कोई चीज एक्टिवेट करना, चालू करना। माना आपने नया सिम कार्ड लिया है तो फिर उसको एक्टिवेट कराते हैं ना, मतलब चालू करना, कोई काम शुरू करना, एक्टिवेट करना, किस चीज को एक्शन में लाना। तो फिर ये क्या हुआ, ये verb हो गया, ठीक है, ये verb हो गया। अच्छा, इससे एक वर्ड बनता है एक्टिवेशन, मतलब एक्टिवेट कराना मतलब चालू कराना, लेकिन जो काम है वो एक्टिवेट करने का, वो पूरा क्या कहलाएगा, एक्टिवेशन कहलाएगा। तो फिर आगे ये क्या हो गया, एक Noun हो गया। आपने एक वर्ड देखा होगा एक्टिंग, यार उसकी क्या एक्टिंग है, है ना, उसका क्या अभिनय है। तो फिर ये क्या है, यहां पर ध्यान रखना, एक्टिंग कर रहा नहीं है वो, तो फिर आईएनजी फॉर्म में मतलब कंटिन्यूअस Tense में आता है, लेकिन यहां पर क्या है, एक्टिंग, उसकी एक्टिंग अच्छी है, ऐसे बोलते हैं ना। तो फिर अगेन क्या है, एक Noun है। अच्छा, एक खास बात और, अगर आपने इसको verb माना तो फिर एक्ट एक अभिनय, ये भी तो Word Formation है ना भाई, मूल तो ये verb हो गया, लेकिन यहां पर एक Noun है, अभिनय। तो बताइए, देखो काउंट करते हैं, one two three four five six seven eight nine ten, यानी जो एक्ट है ना उससे टेन नए वर्ड बने, और फिर वो grammar के अनुसार कोई Noun है, कोई verb है, कोई adjective है, कोई adverb है, अलग अलग सेंटेंस में अलग अलग फंक्शन करते हैं। यही Word Formation है। ये था इसका बेसिक नॉलेज, मतलब Word Formation होता क्या है, एक शब्द से नए शब्द बनाना। चलो ये तो अच्छा, आप नोट कर रहे हो क्या, फटाफट जल्दी कर लो, एक आधा एग्जाम्पल और बता दूंगा, फिर बताऊंगा कि ये होता कैसे है। देखो इधर देखो, जैसे आपने एक वर्ड देखा होगा सक्सीड, सफलता, ठीक है। जैसे मूल शब्द है सक्सीड, सफलता प्राप्त करना, ठीक है।
सफलता प्राप्त करना एक verb है। क्या है ये? एक verb है, सफलता प्राप्त करना। अब देखो यहां पर तो ये verb हो गया, अब ये नाउन के रूप में कैसे आएगा? सक्सेस, सफलता। तो ध्यान रखना, सक्सीड होता है सफलता प्राप्त करना, सेकंड फॉर्म में सक्सीडेड, थर्ड फॉर्म में सक्सीडेड। और सक्सेस क्या है? सफलता। पूरी जो सफलता की पूरी जो गाथा है उसको क्या कहेंगे? सफलता। वो सक्सेस होती है, जो कि एक नाउन है। अच्छा, इससे एक वर्ड और देखो, वह बहुत सक्सेसफुल है, बहुत सफल व्यक्ति है, he is he is a successful person. तो फिर यहां पर ये क्या है? सफल है। अब हम कह रहे हैं कि वो सफल है तो क्या है? उसकी विशेषता है। तो पर ये क्या हुआ? एक adjective हुआ, विशेषण हुआ। और अगर मैं कहूं कि तुम्हें अपना काम सक्सेसफुली, सफलतापूर्वक करना चाहिए, या he did his work successfully, उसने अपना काम सक्सेसफुली सफलतापूर्वक किया, तो फिर ये क्या हो गया? इसने इसने किसकी विशेषता बताई? व्यक्ति की नहीं, काम की। और ध्यान रखना, जब verb की जो वर्ड विशेषता बताया ना, वो adverb होते हैं। अच्छा, एक मोटी सी बात और बता दूं मैं आपको, ज्यादातर चलता है ये कि adverb जो है ना किसी वर्ड में एल वाई लगने से बनते हैं, मतलब अंत में एल वाई जोड़ दो, जैसे स्लो धीमा, स्लोली धीमे से, ठीक है, जैसे सक्सेस सक्सेसफुल सफल, सक्सेसफुली सफलतापूर्वक। अब देखो सक्सेसफुल तो किसी व्यक्ति की विशेषता बताएगा, किसी चीज की विशेषता बताएगा, लेकिन ये काम की विशेषता बताएगा सक्सेसफुली, मतलब वो सफलतापूर्वक उसने अभिनय किया, बोला, कोई भी काम किया सक्सेसफुली। लेकिन ध्यान रखना इस मैसेज को कि मैंने कहा कि एल वाई लगाने से adverb बनता है, मोस्ट ऑफ बनता है, लेकिन ऐसा नहीं है, नाउन भी बन जाता है। जैसे देखो लव क्या है? प्रेम करना, ठीक है, प्यार, ये नाउन भी है, लव प्यार। जब मैं कह रहा हूं प्यार, पूरी एक्टिविटी को बता रहा हूं, तो फिर ये एक नाउन है। लव प्रेम करना एक verb है। इसमें मैंने जोड़ा L Y, lovely, what a lovely baby, कितना प्यारा बच्चा है। तो फिर यहाँ जब ये बोल रहा है प्यारा, तो कोई तो प्यारा होगा ना, कोई बच्चा होगा, कोई भी होगा, तो फिर ये क्या है? adjective है। एल वाई लगाया था ना, एल वाई लगाने से adverb तो नहीं बना, क्या बना? adjective बना। तो ऐसा कुछ नहीं है, मतलब बहुत सारे टीचर ऐसे आपको ट्रिक बता देंगे कि भाई ये जोड़ो, ये जोड़ो, ये जोड़ो और ये इससे बनता है, इससे बनता है, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, सबसे मेन बात मैं आपको फिर बताऊं, ये टॉपिक पढ़ने का फायदा क्या है? ये टॉपिक पढ़ने से ऐसा नहीं है कि आप ये पेन उठाओगे, नए नए शब्द बनाओगे। अरे आप नहीं बना सकते, लोगों ने बना दिए, जितने बनने सब डिक्शनरी में है। बस आपको वर्ड्स के प्रति क्यूरियोसिटी आती है, थोड़ी जिज्ञासा आती है, अच्छा ये वर्ड नाउन है, ये verb है, ये adjective है, ये adverb है, इन इन बातों को समझना, मतलब वर्ड के बारे में थोड़ा गहराई से जानना कि वर्ड करते क्या है, उनके फंक्शन क्या होते हैं। जैसे एक वर्ड और देखो आप, ये तो आपने देख लिया होगा, नोट भी कर रहे हो क्या? वैसे नॉर्मल बात है, नोट वोट करना कुछ नहीं है। देखो जैसे एक वर्ड है ब्यूटी, इसका अर्थ क्या होता है? सुंदरता। अच्छा ये वर्ड क्या है? एक नाउन है, ठीक है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, भाववाचक संज्ञा सुंदरता, ठीक है। अच्छा मैंने कहा ब्यूटीफुल, सुंदर है, कोई लड़का है, लड़की, कोई भी मकान है, कुछ भी है, कोई सुंदर है, तो सुंदर होना क्या है, विशेषता है। तो फिर यहां पर ये क्या हुआ, सुंदर एक adjective हुआ, मतलब विशेषण हुआ। इसी तरह से और देखो, मैं कहूं ब्यूटीफुल्ली, तो क्या हुआ, सुंदर, सुंदर तरीके से, मतलब कोई काम सुंदर, ब्यूटीफुल्ली, तो ये adverb हो गया। ही राइट्स ब्यूटीफुल्ली, वह सुंदर तरीके से लिखता है। शी सिंग्स ब्यूटीफुल्ली, वह सुंदर तरीके से गाती है। शी स्पीक्स ब्यूटीफुल्ली, सुंदर तरीके से बोलती है। मतलब कोई काम सुंदरता से करना, तो ध्यान काम की विशेषता बता रहा है, काम की विशेषता जो बताए verb की, वो adverb होता है। अच्छा, एक वर्ड और है ब्यूटीफाई, कोई काम सुंदर करना। अब ये verb है, शायद आपने नहीं भी देखा हो, ब्यूटीफाई, कोई मतलब कोई ब्यूटीफाई करना, कोई किसी चीज को सुंदर बनाना, सुंदर करना। तो देखिए ब्यूटी से ये चार वर्ड बने, तो ये क्या हो गया, Word Formation हो गया। और जो वर्ड बने वो कोई नाउन है, कोई adjective है, कोई adverb है, कोई verb है, तो यही वर्ड, Word Formation होता है। ये इसकी बेसिक बेसिक नॉलेज हो गई। लेकिन असली जानने वाली बात पता है क्या है कि ये होता कैसे है, इसकी विधियां क्या है। तो जैसा मैंने कहा था, अब हम वीडियो के नेक्स्ट पार्ट पर आ गए। ये तो Word Formation क्या है बता दिया, अब बताएंगे कि ये होता कैसे है। तो मैं आपको कुल पांच तरीके बताऊंगा जो फेमस है। suffix का प्रयोग करके, prefix का प्रयोग करके, कंपाउंडिंग का यूज करके, कन्वर्जन करते हुए और लास्ट में एब्रीविएशन का यूज करते हुए। अब देखो, मूल शब्द था ब्यूटी, एक तो अभी बता दूं, इसमें ब्यूटी में फुल जड़ा, एफ यू एल फुल, तो ये क्या हुआ, तो जो शब्द मतलब कुछ अक्षर जो बाद में जुड़ते हैं ना वो suffix कहलाते हैं, और जो पहले लगते हैं वो prefix कहलाते हैं। तो कुछ चार पांच विधियां हैं, आपको मजा आ जाएगा, नॉलेज मिलेगी, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट पार्ट पे, और चलो अब करते हैं Word Formation, नए शब्द बनाकर देखते हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि Word Formation पांच तरह से हो सकता है। सबसे पहला है prefix। prefix को हिंदी में कहते हैं उपसर्ग, यानी ऐसे कुछ अक्षर, ऐसे कुछ शब्द जो किसी शब्द से पहले लगाए जाए वो prefix कहलाते हैं। अब अंग्रेजी के prefix हैं फेमस, जैसे A, A B, I L, I M, pre, non, dis, un, in, ir, मतलब I R, re, pro, mis. अब इनका अर्थ मत पूछना, इनका अर्थ कुछ नहीं होता, ये कुछ अक्षर हैं जो किसी वर्ड से पहले लगते हैं। और एक खास बात, जब हम किसी वर्ड में prefix लगाते हैं तो मोस्ट ऑफ उसका अपोजिट बनता है। जैसे देखिए, थीस्ट आस्तिक होता है, इसमें ए लगाया तो अथीस्ट नास्तिक हो गया, तो ये इसका अपोजिट हो गया। अच्छा, ये भी एक नाउन है और ये भी एक नाउन है। अगला है नॉर्मल, मतलब सामान्य, इसमें हमने ए बी एब लगाया तो क्या बना, एब नॉर्मल, मतलब असामान्य, असाधारण, तो ये इसका अपोजिट है, ये भी नाउन है, ये भी नाउन है। लीगल कानूनी, इलीगल गैर कानूनी, अपोजिट हो गया ना, ये भी नाउन ये भी नाउन।
पॉसिबल संभव, इम I am लगा तो क्या बना, इम्पॉसिबल असंभव, जस्ट अपोजिट है। अगला है यूज, मतलब किसी चीज का यूज उपयोग, और मिसयूज दुरुपयोग, मिस लगा ना तो मिस क्या है, एक prefix है। रेगुलर नियमित और इर्रेगुलर I R लगा तो क्या बना, अनियमित। तो ये जस्ट अपोजिट यानी prefix है ना वो किसी वर्ड का अपोजिट बना देते हैं। अगला है suffix. suffix मतलब ऐसे वर्ड जो बाद में लगे, इनको हिंदी में प्रत्यय बोलते हैं। जैसे ये है L Y A L E N C E D O M E R I T Y ment R E N ship T I O N S I O N. कुछ एग्जाम्पल है आपके सामने, जैसे काइंड, ठीक है, दयालु, काइंडली दयालुता से। अच्छा ये और बता दूं, काइंड मतलब दयालु होना क्या है, he is very kind person, वह बहुत दयालु व्यक्ति है। दयालु मतलब क्या है, एक adjective विशेषता है। और काइंडली दयालुता से क्या है, ये एक adverb है। तो ये तो एक adjective है, एक adverb है। अब ऐसा नहीं है, देखो इधर दोनों नाउन थे तो इधर ऐसा चलेगा नहीं, पैटर्न बदलता रहेगा, कभी verb है कभी एड, मतलब suffix से हम verb से नाउन बना सकते हैं, नाउन से verb बना सकते हैं, adjective, मतलब ये अलग अलग है, कोई फिक्स पैटर्न नहीं है। नेशन राष्ट्र, नेशनल राष्ट्रीय, ये भी नाउन है, ये भी नाउन है। फ्री मुक्त करना, आजाद करना एक verb है, और फ्री में डी ओ एम डम जुड़ा तो क्या बना, फ्रीडम, आजादी, क्या है, एक नाउन है। तो ये एक verb है, एक नाउन है। प्ले खेलना, अब देखो प्ले भी दो चीज है, प्ले खेलना भी होता है, प्ले का अर्थ नाटक भी होता है, ठीक है। तो ये नाउन भी है verb भी है, लेकिन यहाँ verb मान लो इसको, प्ले खेलना, और इसमें जुड़ा ई आर प्लेयर, क्या हो गया, खिलाड़ी। अब खिलाड़ी क्या है, नाउन है। अगला देखो मूव, मूव होता है हिलना, ठीक है, कोई गति करना, और मूवमेंट गतिविधि। तो मूव तो क्या है, एक verb है, मूवमेंट क्या है, एक नाउन है, गतिविधि। चाइल्ड बच्चा और चिल्ड्रन बच्चे। अब देखो यहाँ पे बहुत सारे जो लर्नर गलती कर देते हैं, चाइल्ड का चाइल्ड्स कर देते हैं। जैसे चाइल्ड होता है बच्चा, इसका मतलब प्लूरल बनाएंगे बहुवचन चाइल्ड्स, गलत, चिल्ड्रन। तो यहां पर देखो चाइल्ड एक नाउन है और चिल्ड्रन भी नाउन है, बच्चे भी नाउन है, तो ये प्लूरल बना, ये सिंगुलर है, ये प्लूरल है। तो यहां पर हमारे suffix ने क्या किया, सिंगुलर को प्लूरल बना दिया। फ्रेंड दोस्त एक नाउन है, और फ्रेंडशिप दोस्ती मित्रता ये भी एक नाउन है। एक्सप्रेस होता है व्यक्त करना, मतलब अपनी भावनाओं को, विचारों को, बात को एक्सप्रेस व्यक्त करना एक verb है। और एक्सप्रेशन अभिव्यक्ति, जो व्यक्त कर दिया वो अभिव्यक्ति क्या है, एक नाउन है। प्रोटेक्ट सुरक्षा करना एक verb है, प्रोटेक्शन सुरक्षा एक नाउन है। अब देखो इसमें मेंट लगा एम ई एन टी, इसमें आर ई एन लगा, इसमें सिप लगा, इसमें एस आई ओ एन लगा, ठीक है, इसमें टी आई ओ एन लगा। तो ये कुछ फेमस suffix है और ये कुछ फेमस prefix है। अब देखो अब आपके मन में आ रहा होगा जो पहली बार Word Formation पढ़ रहे क्या इतने से ही है, सिर्फ यही वर्ड है, यही है, बस ये एग्जाम्पल नहीं, हजारों लाखों शब्द हैं। अब आज के बाद क्या होगा, मैं क्या कर रहा हूं, Word Formation से आप कोई नया शब्द नहीं बनाओगे, सब तो बनाए जा चुके, लेकिन आपका एक क्यूरियोसिटी आ जाएगी, अच्छा ये वर्ड से क्या क्या वर्ड है, आप डिक्शनरी में जाओगे, इनको अब Parts of speech की दृष्टि से देखोगे, थोड़ा सा थोड़ा suffix prefix को पहचानने लग जाओगे। अच्छा इम्पॉसिबल आज तक खूब बोला, लेकिन अब पता लगा कि रूट वर्ड जो मेन वर्ड है वो पॉसिबल है, इम उसमें एक prefix लगा हुआ है। ऐसे जैसे आपने नेशनल देखा होगा बहुत बार राष्ट्रीय, लेकिन आज पता लगा कि रूट वर्ड नेशन है। तो English में ध्यान रखना रूट वर्ड बहुत कम है, Word Formation के द्वारा कुछ prefix suffix लगा करके बहुत सारे नए वर्ड बना दिए गए हैं, ठीक है। आप फटाफट से नोट कर लो, तीन और है उनको और बता दूंगा, ठीक है। और चलिए अब तीन तरीके और बचे हैं, इनको भी देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी जानकारी, वैसे हर वीडियो को शुरू में दे देता हूं लेकिन आज भूल गया था। जानकारी ये है, यदि आपको हमारी English grammar पसंद आती है, समझ में आती है और कॉन्फिडेंस आता है कि हम सीख सकते हैं, और आपको सारे English grammar यानी सारे वीडियो सीक्वेंस में चाहिए, तो आप प्ले स्टोर पर जाइए, महेश गुरुजी एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, रजिस्टर कीजिए। उसके पेड कोर्स में आपको एक कंप्लीट English grammar कोर्स मिलेगा, जिसमें हमने यही किया है, यानी सारे English grammar को सीक्वेंस से डाला है विद पीडीएफ नोट्स, यानी किसी टॉपिक को आप वीडियो में देख सकते हो, पीडीएफ में पढ़ भी सकते हो। चूंकि एक्स्ट्रा मेहनत लगी है, थोड़ी सी फीस है, आप चाहें तो परचेज कर सकते हैं, परचेज नहीं करना चाहते बिल्कुल मत करना, यूट्यूब पे भी आपका welcome है। और हाँ, आपके दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है कि क्या यूट्यूब के वीडियो वहां पे सीक्वेंस में? नहीं, सारा कंटेंट अलग से तैयार किया गया है, यदि आप चाहो तो ले सकते हो। चलो तो देखो अगला है हमारा कंपाउंडिंग करके। अब देखो कंपाउंड करना क्या होता है, यानी दो शब्दों को मिलाना, यानी संयुक्त कर देना। अब यहां पे देखो, इससे पहले हमने prefix और suffix लगाए थे, आगे पीछे कुछ वर्ड मतलब कुछ अक्षर जोड़े थे, शब्द नहीं बोलेंगे, क्यों? शब्द होते तो कोई अर्थ होता। अब एल वाई का कोई अर्थ है क्या? नहीं है ना। ए का कोई अर्थ है क्या? नहीं है ना। लेकिन यहां पर दो वर्ड ही होंगे और उनसे एक नया वर्ड बन जाएगा। देखो कोल माइन, अब देखो कोल क्या होता है? कोयला, ठीक है, नाउन है, और माइन क्या होती है? खान। तो कोयला अलग शब्द है, खान शब्द अलग है, मिला दिया तो क्या बन गया? कोल माइन, कोयले की खान। अच्छा यहाँ पे मैंने थोड़ा संकेत लिख दिए, यानी नाउन प्लस नाउन को मिला करके भी हम एक कंपाउंड वर्ड बना सकते हैं, और जो नया वर्ड बना कोल माइन, कोयले की खान, कोई चीज दिख रही है ना, वो भी नाउन है। जैसे गेस्ट रूम, तो गेस्ट और रूम, अब ऐसा देखो रूम मान, अब मान रूम को आप रूट वर्ड मानते हो तो गेस्ट क्या है? कोई prefix थोड़ी है, गेस्ट मतलब अतिथि, पूरा एक वर्ड है जो अर्थ दे रहा है। तो यहां पर दो वर्ड आपस में जोड़े जाते हैं, फिर एक नया वर्ड बनाया जाता है। जैसे गेस्ट रूम, अतिथि कक्ष, नाउन मतलब ये भी नाउन है, ये भी नाउन है, सारे के सारे ऐसे, ये तीन यहां तक। फुटबॉल, अब फुट होता है पैर और बॉल होती है गेंद, ठीक है, पैर भी नाउन है और जो बॉल होती है गेंद वो भी नाउन है, फुटबॉल, और जो सामने दिख रही है फुटबॉल वो भी एक नाउन है, तो नाउन प्लस नाउन। अच्छा ब्लैक स्नेक, इसमें देखो ब्लैक क्या है? काला, काला रंग है तो रंग तो हमेशा adjective है, और स्नेक क्या है? सांप, एक नाउन है, तो ब्लैक स्नेक काला सांप, जो काला सांप हमें दिख रहा है वो भी तो एक नाउन है।
तो ये एडजेक्ट, ब्लैक तो adjective है, स्नेक नाउन है, तो ब्लैक स्नेक काला सांप, एक नया वर्ड बना कंपाउंड करते हुए, दो वर्डों को जोड़ करके। बाथरूम, अब देखो <laughs> बाथ क्या है, वर्ब, और रूम क्या है, नाउन है, तो वर्ब प्लस नाउन से एक नया वर्ड बना बाथरूम, यानी ऐसा रूम जिसमें नहाया जाता है, बाथरूम हो गया, ठीक है। वॉचमैन, वॉच होता है निगरानी रखना, एक वर्ब है, और मैन होता है आदमी, वॉचमैन मतलब चौकीदार, एक नाउन है। वेल नोन, अब वेल क्या है, अच्छे से, एक, एक adverb है, और नॉन एक नाउन है, वेल नोन जाना पहचाना, ठीक है, तो जाना पहचाना, हाँ ये एक adjective हो गया, मूल वर्ड, जो वर्ड पूरा बना वो क्या बना, जाना पहचाना, एक adjective है। मतलब अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ इतने सही है, हजारों हैं, आपको चाबी मिल गई तो हाँ एक खास बात, डिक्शनरी के डिक्शनरी में आज के बाद जब भी जाओ ना तो साथ में अर्थ के अलावा ये भी देख लिया करो। और हाँ कोई अच्छी डिक्शनरी, बहुत सारी डिक्शनरी आजकल तो जो बताती है कि जो वर्ड है ना जिसको आपने सर्च किया देखा वो क्या है, अपने स्वभाव से क्या है, नाउन है, adjective है, adverb है, क्या है, वो आपको सारा बता देगा। अगला है एब्रीविएशन, यानी संक्षिप्त रूप का यूज करके। अब देखो आपने देखा होगा बहुत सारे वर्ड ऐसे हैं जो शॉर्ट फॉर्म में लिखे होते हैं, जैसे पीएम, प्राइम मिनिस्टर। अब देखो प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री एक वर्ड है, प्राइम, ओ सॉरी हाँ प्राइम मिनिस्टर भी कंपाउंड वर्ड है, प्राइम और मिनिस्टर दो वर्ड है, प्रधानमंत्री, ठीक है, कंपाउंड वर्ड है, लेकिन शॉर्ट में क्या लिख दिया, पीएम। तो पीएम तो कहीं एक नए वर्ड की उत्पत्ति तो हो गई, हालांकि ऐसा नहीं है कि भाई दो वर्ड से मिलकर बनाए शॉर्ट फॉर्म में, लेकिन वर्ड तो नया है, प्राइम मिनिस्टर तो नहीं लिखा, पीएम लिखा ना, तो संक्षिप्त रूप कर दिया। ऐसे सीएम, बीए, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट को जीओवीटी डॉट में लिखते हैं ना शॉर्ट में, ऑर्गेनाइजेशन, डॉक्टर, नासा जो कि स्पेस की एक एजेंसी है अमेरिका में, ATM, WHO, world health organisation, ठीक है, तो ये सब शॉर्ट फॉर्म है। अब ऐसा नहीं है कि इतने ही शॉर्ट फॉर्म है, आपने देखो हजारों है। और इस वीडियो का मकसद है आपको बेसिक नॉलेज देना, आज के बाद थोड़ा इंटरेस्ट आ जाएगा, कुछ काम तो आपको भी छोड़ के जाऊं भाई। अगला देखो कन्वर्जन का यूज करके, यानी रूपांतरण। अब ये थोड़ा सा आपको टफ लगेगा, मतलब नॉर्मल सी बात है, कुछ नहीं है। देखो बहुत सारे वर्ड, ऐसा नहीं तीन ही है, हजारों वर्ड हैं। डिक्शनरी में जाना कभी भी तो दो, मैं तो जिस डिक्शनरी का यूज करता हूं, मैं कोई किसी ऐप का प्रचार नहीं कर रहा, मैं बता रहा हूं अच्छी है ये, H I N K H O J Hind Khoj dictionary, ठीक है। मैं कई साल से इसी को यूज कर रहा हूँ और कई वीडियो में बता भी दिया। इसमें हिंदी से English, English से हिंदी दोनों तरह के वर्ड मिलते हैं। यानी आप हिंदी में कुछ डालो ना भाई, हिंदी में जैसे कि छत को क्या बोलते हैं, छत डाला तो ऊपर रूफ वगैरह बहुत सारे वर्ड आ जाएंगे, ठीक है। जैसे इच्छा डाला आपने तो इच्छा, एम्बिशन, ऐसे बहुत सारे मतलब उसके English वर्ड आ जाएंगे जो उससे कनेक्टेड है, सिमिलर वर्ड, मतलब जो उसको बताते हैं। फिर आप English में डालो तो फिर हिंदी में आ जाएंगे बहुत सारे। अब उसमें दो चीज़ मिलेंगी आपको, जैसे आपने प्ले डाला, जैसे प्ले, तो इसके आगे लिखा होगा नाउन, जब नाउन है तो फिर नीचे लिखा होगा नाटक, इसका अर्थ लिखा होगा नाटक, और ऊपर लिखा होगा नाउन, फिर वर्ब के रूप में फिर वी लिखा होगा वर्ब है, मतलब ये प्ले एक वर्ब है, खेलना, ऐसे। तो जब आप उसमें जाओगे ना तो फिर आपको ये सीक्रेट पता चलेगा कि ऐसा हजारों वर्ड है, नाउन भी है और वर्ब भी है, ठीक है। यही तो English का कमाल है। अब देखो कन्वर्जन का मतलब होता है कि किसी वर्ड को आप सेंटेंस में किस अर्थ में यूज कर रहे हो, यानी वो नाउन भी है वर्ब भी है, वो तो है, चलिए अब देखो एग्जाम्पल देखो, वी ड्रिंक वाटर, हम पानी पीते हैं, तो पानी क्या है, पानी एक नाउन है, लिख दिया मैंने नाउन। लेकिन आई वाटर द प्लांट्स, मैं पेड़ों में पानी देता हूं, तो वाटर एक वर्ब भी है, पानी देना, ठीक है। Water the crop, water the plants, तो वाटर यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट के साथ आ रहा है, वर्ब है। तो ये हमने क्या कर दिया, कन्वर्जन कर दिया। कन्वर्जन का मतलब कुछ नहीं है, कन्वर्जन का मतलब है अभी जो मैं आपको बात बता रहा था ना कि कोई वर्ड, बहुत सारे वर्ड है जो नाउन भी है वर्ब भी है, इस बात की जानकारी फिर जब पता है ना तो फिर यूज भी कर लिया। आप तक डर रहे थे यार, मतलब पता ही नहीं था ना, वाटर तो पीते हैं तो नाउन है, आज पता चल गया भैया वर्ब भी है, पानी देना, ठीक है। ये मतलब नॉलेज मिल रही है। ऐसा अ प्ले, मैंने एक नाटक देखा, प्ले क्या होता है, नाटक, ठीक है, मतलब कोई ड्रामा नाटक देखा। और आई प्ले क्रिकेट, मैं क्रिकेट खेलता हूं, तो यहां पर जो प्ले है वो नाउन है, और यहां पर प्ले क्या है, खेलना, सब जानती है, वर्ब है। अगला एग्जाम्पल देखो, दोनों एक में ही आ गए। देखो द डॉक्टर, डॉक्टर ने आइड मतलब गौर से देखा। अब देखो आई आंख होती है, लेकिन आज पता चला कि वर्ब भी है भैया, किसी चीज को आप गौर से देखो, उसका इंस्पेक्शन करो, मतलब गौर से निरीक्षण करो, तो फिर आई होता है, मतलब गहरी गहरी नजर। तो यहाँ पर वर्ब है, सेकंड फॉर्म आ रही है इसलिए डी लगा। द डॉक्टर आइड, डॉक्टर ने जांच की थी, गहराई से देखा था, गौर से देखा था। माई सोलन आईज, मेरी सूजी हुई आंखों को, सोलन मतलब सूजी हुई, तो यहाँ पर आंख क्या है, वही आंख है जो आप देख रहे हो, नाउन है, और यहाँ पर गौर से देखा वर्ब था। तो ये था कन्वर्जन का यूज करके, कहने का मतलब है समझ आपको मिल गई। तो ये था भैया Word Formation. और खासकर उस व्यूवर से जिसने बार बार करके कमेंट लिखा कि सर वीडियो बनाओ, भैया ये था वीडियो। देखो मेरा प्रयास ये होता है कि वीडियो में जितनी हो सके ना आपको एक बेसिक नॉलेज मिल जाए, और कुछ काम मैं आपको छोड़ के चला जाऊं, चालाकी नहीं है, सच है ये सारा मैं करा दूंगा तो फिर आप क्या सीखोगे। तो अब देखो यहां से एक प्यास शुरू हुई, एक जिज्ञासा शुरू, अच्छा ऐसा भी होता है, जो पहली बार इस टॉपिक को देख रहे होंगे। तो अब खंगालो डिक्शनरी, दो चार दिन इस टॉपिक के साथ रहो, इसी मूड में रहो, फिर देखो आपकी नॉलेज बढ़ती है। और नॉलेज बढ़ाने का यही तरीका है। मैं क्या कहता हूं, सिंगल किसी एक वीडियो से आप कभी कंप्लीट इंग्लिश नहीं सीख सकते। मतलब थोड़ा ये है, हाँ ये मिल गया, ये रास्ता मिल गया, चीज़ों के पास बार बार जाना पड़ता है, थिंग्स टेक टाइम, हजार बार बोल दिया, ठीक है। तो आप इसको चाहो तो नोट कर लो, हाँ जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, यदि चैनल पर नए आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना, ताकि आपको आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन मिल जाए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय। अब आराम से इसको नोट कर लो, ठीक है।